नमस्कार साथियों, AGRI.THINKERS के लर्निंग प्लेटफॉर्म पर आप लोगों का एक और बार स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में भी हम देखेंगे पशुपालन एवं पशु चिकित्सा विज्ञान के 100 मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs हिंदी और इंग्लिश बोथ में, और ये आपके 2024 के एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर आप ट्वेल्थ agriculture में पेपर देंगे बोर्ड का इसका, या आप B S C semester exam में है, कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं, तो ये वीडियो आप लोग के मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है। चलिए देखते हैं हमारे 100 क्वेश्चन। यहाँ पर 101 से शुरू होगा क्योंकि 1 से 100 तक हमने अगले वीडियो में, पिछले वीडियो में दे दिया है। अब इसमें 101 से 200 तक देखेंगे। देखिए क्या है, गाय या भैंस के बच्चे को प्रथम माह में पिलाने के लिए दूध की आवश्यक मात्रा है। तो क्वेश्चन नंबर 101 राइट ऑप्शन ब हो जाएगा, भार के एक दशा यानी भार के एक बटे दस भाग के बराबर। 102 नंबर क्वेश्चन, सिंगरोधन जिसको कहते हैं डी बडिंग, ठीक है, सिंगरोधन डी बडिंग नहीं डिहॉर्निंग, सिंगरोधन को बोलते हैं डिहॉर्निंग। तो इसके लिए उचित आयु क्या होगी? तो सिंगरोधन के लिए उचित आयु आपकी होती है 12 दिन, तो ये आपका सही हो जाएगा। प्रश्न संख्या 103 देखिए, पशु के ब्याने के बाद आयन से निकलने, ए, निकाले गए स्रोत को, ए, स्राव को कहते हैं। तो 103 का राइट ऑप्शन इसमें क्या होगा आपका हो जाएगा। देखिए पशु के ब्याने के बाद आयन से निकले गए स्राव को, इसको हम यहाँ पर कहते हैं खीस, तो इसको आप ध्यान में रखेंगे। 104 नंबर क्वेश्चन देखिए, खीस उपलब्ध न होने पर नवजात शिशु को पिलाएं, यानी क्या पिलाएंगे तब? तो 104 नंबर क्वेश्चन का राइट ऑप्शन सौ हो जाएगा, यानी देखिए 30 ग्राम कोड लीवर तेल या 30 ग्राम अरंडी तेल आप पिला सकते हैं। 105 क्वेश्चन देखिए, नवजात शिशु को चारा खिलाना प्रारंभ करने की आयु कौन सी है? तो 105 का राइट ऑप्शन अ हो जाएगा 15 दिन। 106 नंबर क्वेश्चन देखिए, गाय के अलग रखकर बछड़ा पालने की विधि को कहते हैं, तो इसको क्या कहते हैं? 106 का राइट ऑप्शन यहाँ पे ये हो जाएगा, ठीक है, यानी ठीक है, तो इसमें जो है अननोन ऑप्शन है, ये आपका हो जाएगा, ठीक है, ये क्वेश्चन ही नहीं है। अब देखिए इस क्वेश्चन को आप, आपको जो समझ में आ रहा है आप इसको भी comment करेंगे। देखते हैं 107 नंबर क्वेश्चन देखिए, पशु बाजार में, या देखिए इसमें आप ये भी लगा सकते हैं लेकिन ये राइट ऑप्शन होगा, ठीक है। देखिए 107 नंबर क्वेश्चन, पशु बाजार में मालिकों द्वारा अपने पशुओं को चिन्हित करने की, यहाँ पर देखिए 107 नंबर क्वेश्चन क्या दिया गया है। दोस्तों 3-4 क्वेश्चन जो है वो आपको यानी आंसर्स में थोड़े इधर उधर देखने को मिल सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो, अ, बहुत सब यानी ज़्यादातर जो आंसर है वो आपको राइट ही मिलेंगे, ठीक है। तो जो आंसर आपको क्लियर नहीं हो पा रहे हैं वो आप हमें comment कर देंगे। देखिए पशु बाजार में मालिकों द्वारा अपने पशुओं को चिन्हित करने की विधि है। देखिए 107 का राइट ऑप्शन यहाँ पर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर अ, यानी रंगना, इसको कलरिंग कहते हैं, ठीक है।
इसको आप ध्यान में रखेंगे। देखिए चिन्हित करने की यानी क्या क्या विधियां होती हैं मार्किंग की पशुओं को, हम कुछ आपको विधियों का नाम बता जैसे क्या क्या होता है, बैंडिंग होता है, ब्रांडिंग होता है, नॉचिंग होता है, कलरिंग होता है और टैगिंग होता है, टैटूइंग होता है। ये आपकी विधियां होती हैं। अब देखिए 107 नंबर क्वेश्चन यहाँ पर, 108 नंबर, नर को बधिया करने की सरल तथा सुरक्षित विधि है। तो 108 का क्या ऑप्शन हो जाएगा, 108 में आपका राइट यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 108 में आपका हो जाएगा यहाँ पर 100 नंबर, यानी वर्डिजो कास्ट्रेटर द्वारा। सबसे अच्छी यही विधि है, ये एक यंत्र है जिसका यूज करते हैं। स्टीमिंग अप परीक्षण, स्टीमिंग अप ये टेस्ट है, इसका अर्थ क्या है? तो 109 नंबर क्वेश्चन का क्या होगा, इसका आपका अ हो जाएगा भपारा देना, ठीक है। आगे देखते हैं 110 नंबर क्वेश्चन, दूध निकालने की उत्तम विधि है। तो ये आपका फर्स्ट हो जाएगा पूर्ण हस्त विधि, या इसी को कहते हैं मुट्ठी बांधकर, इस इंग्लिश में बोलते हैं फुल हैंड मिल्किंग और इसी को बोलते हैं फिस्टिंग। आप ध्यान रखेंगे, सबसे दोषपूर्ण यहाँ पे नकलिंग है, ठीक है। देखिए दूध यहाँ पर फिर 111 नंबर क्वेश्चन, गाय या भैंस को गाभिन करने का उत्तम समय कौन सा है गाभिन कराने का? तो 111 का आपका राइट ऑप्शन कौन सा होगा, इसमें ब नंबर होगा, ऋतुकाल के मध्य से अंत तक। 112 नंबर क्वेश्चन देखिए, डाउन का यानी देखा जाए तो डाउन कावर अवस्था होती है, तो 112 का राइट ऑप्शन अ नंबर होगा, ब्याने के 15 दिन पूर्व से ब्याने, यानी 15 दिन पूर्व से ब्याने तक। 113 नंबर क्वेश्चन, पशु झुंड से बीमार पशु को अलग करने की क्रिया को क्या कहते हैं, ठीक है। तो 113 नंबर क्वेश्चन का आपका यहाँ पे कौन सा होगा, इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये निकृष्टन, कलिंग इसको आप बोल सकते हैं, ऑप्शन नंबर स बोल सकते हैं, ठीक है। सिलेक्शन नहीं, आइसोलेशन नहीं, तो यहाँ पे कलिंग सही हो जाएगा, ठीक है, ये होगा आपका। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, हरे चारे की सबसे अच्छी फसल कौन सी है? तो 114 का आपका राइट ऑप्शन सौ हो जाएगा बरसीम, ठीक है, ट्राइफोलियम अलेक्जेंड्रियम। हरे चारे से 115 नंबर क्वेश्चन है, हरे चारे से पशुओं को सर्वाधिक मात्रा में उपलब्ध होने वाला विटामिन कौन सा है? 115 का राइट ऑप्शन आपका अ हो जाएगा विटामिन ए, ठीक है। 116 नंबर क्वेश्चन, गेहूं के भूसे में प्रोटीन कितनी होती है? तो देखिए 116 नंबर क्वेश्चन, गेहूं का जो भूसा होता है उसमें प्रोटीन होती नहीं है, 0%, ठीक है। साइलेज निर्माण हेतु फसल काटने की उचित अवस्था कौन सी है? तो 117 का राइट ऑप्शन ब होगा फूल आने के समय, यानी फ्लोरिंग टाइम पर। हम्म, ज्वार चारे की बुआई का सामान्य समय, ठीक है। तो इसको आप क्या करेंगे, 118 नंबर क्वेश्चन का ब रखेंगे, ठीक है, जून जुलाई, जून जुलाई मतलब खरीफ का समय, तो खरीफ के समय ज्वार को बोया जाता है, जैसे मक्का, ज्वार, बाजरा, ग्वार, मूंग, लोबिया, सोयाबीन, मूंगफली, कपास, धान, जूट, इनको खरीफ में यानी जून जुलाई में बोया जाता है। एक सौ उन्नीस क्वेश्चन, ज्वार व मक्का की चरी में अगस्त माह में शुष्क पदार्थ होता है, तो 119 का आपका कौन सा यहाँ पर होगा, देख लेते हैं इसके ऑप्शन के बारे में हम। 119 नंबर क्वेश्चन के इसमें आपका ये सौ नंबर हो जाएगा तीस प्रतिशत, ठीक है। तो 119 में ऑप्शन नंबर सौ सही हो जाएगा। फिर 120 नंबर, प्रजनन शक्ति सुधार हेतु आवश्यक विटामिन है, तो 120 नंबर का राइट ऑप्शन यहाँ पर आपका सौ हो जाएगा ई, ठीक है। एक सौ इक्कीस नंबर क्वेश्चन, गाय के लिए प्रतिदिन आवश्यक निर्वाह आहार की मात्रा है, तो 121 नंबर का आपका राइट ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा एक किग्रा, ठीक है, एक किलोग्राम। 122 नंबर क्वेश्चन, ताजी ब्याई गाय के आहार में किस पोषक तत्व की मात्रा बढ़ानी चाहिए, तो 122 का यहाँ पे आपका राइट ऑप्शन सौ हो जाएगा कार्बोहाइड्रेट्स, ठीक है। 123 नंबर क्वेश्चन, गाभिन गाय के आहार में किस पोषक तत्व की मात्रा बढ़ानी चाहिए, तो 123 का राइट ऑप्शन यहाँ पर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ब, यानी प्रोटीन की। 124 नंबर क्वेश्चन, गाय तथा भैंस को प्रति किग्रा दूध उत्पादन पर क्रमशः कितना जो है हम दाना देते हैं, तो 124 का आपका राइट ऑप्शन कौन सा होगा, इसमें हो जाएगा ऑप्शन नंबर सौ, यानी 300 किलोग्राम गाय को, 400 किलोग्राम भैंस को। प्रश्न संख्या 125, जून माह में कौन सा हरा चारा उपलब्ध होता है, तो 125 का राइट ऑप्शन सौ हो जाएगा रिजका। 126 नंबर क्वेश्चन देखिए, दान में दाना में शुष्क पदार्थ प्रतिशत होता है, 126 का राइट ऑप्शन यहाँ पर आपका हो जाएगा सौ नंबर यानी नब्बे, ठीक है। 127 नंबर क्वेश्चन देखिए, दाल में पचनीय प्रोटीन प्रतिशत होता है, ठीक है। 127 का राइट ऑप्शन है आपका कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर ब यानी पंद्रह, ठीक है। और 128 नंबर क्वेश्चन, वे पशु खाद्य जिनमें रेशा अठारह प्रतिशत से अधिक तथा कुल पचनीय तत्व तो साठ प्रतिशत से कम हो तो उन्हें कहते हैं, तो 128 का राइट ऑप्शन यहाँ पे आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ब यानी मोटे चारे। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतीस देखिए, वे पशु खाद्य जिनमें रेशा, देखिए इसमें यह बोला जा रहा है कि वे पशु खाद्य जिसमें रेशा अठारह प्रतिशत से कम तथा कुल जो है पाच्य तत्व साठ प्रतिशत से अधिक हो, तो उसको हम क्या कहेंगे, देखिए एक सौ उनतीस नंबर क्वेश्चन, इसको हम ए होगा यानी दाना। एक सौ तीस नंबर क्वेश्चन है यहाँ पर, हे बनाने के लिए सर्वोत्तम फसल है, तो देखिए अगर आपको हे बनाना है तो उसमें यानी सूखे चारों को यूज करते हैं, इसमें आपका राइट ऑप्शन कौन सा होगा, 130 में आपका राइट ऑप्शन ब हो जाएगा यानी खोखले तने वाली, ठीक है। 131 नंबर क्वेश्चन देखिए, गेहूं के प्रोटीन में सबसे अधिक पोषक तत्व तो पाया जाता है, तो देखिए यानी गेहूं का जो दाना होता है उसमें सबसे अधिक पोषक तत्व तो पाया जाता है कौन, तो 131 का राइट ऑप्शन है आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ब यानी कार्बोहाइड्रेट्स, ठीक है। साइलेज का गड्ढा जो है यानी कितना बाद महीने बाद खोलना चाहिए, तो 132 नंबर क्वेश्चन का ब हो जाएगा दो से तीन माह बाद, ठीक है। 133 नंबर क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा दाना यानी दाना नमी है, ठीक है, तो 133 नंबर क्वेश्चन का राइट ऑप्शन यहाँ पे द हो जाएगा हे, ठीक है।
फिर आगे देखिए एक सौ चौंतीस नंबर क्वेश्चन, डेयरी फार्म पर अलगाव घरों में किस प्रकार के पशु रखे जाते हैं? तो एक सौ चौंतीस का राइट ऑप्शन ब हो जाएगा, हुत रोग के रोगी पशु, ठीक है, तो ये आपका होगा। अब 135 नंबर देखिए, सांड के रहने वाले घट का उपयुक्त माप क्या होना चाहिए, ठीक है, यानी सांड को जिस घट में हम रख रहे हैं उसका माप क्या होगा, ठीक है। तो 135 का राइट ऑप्शन यहाँ पर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर 100, यानी पंद्रह गुणे दस फुट, ठीक है। फिर आगे देखिए, इकहरा बाड़ा में प्रति गाय कितना चौड़ा स्थान रखा जाता है? तो 136 में आपका राइट ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 100, यानी 4 फुट। एक सौ सैंतीस नंबर क्वेश्चन देखिए, किस विधि में पशु को बांधने के स्थान पर ही दुहा जाता है? तो एक सौ सैंतीस में राइट ऑप्शन ब होगा, पशुशाला विधि। एक सौ अड़तीस नंबर देखिए, दोहरा बाड़ा विधि में कितने पशु रखे जा सकते हैं? तो 138 में आपका राइट ऑप्शन कौन सा होगा? इसमें आपका 100 हो जाएगा, यानी 80 से 100, ठीक है। अब एक सौ उनतालीस नंबर क्वेश्चन, पशुशाला में पेशाब की नाली का आकार होना चाहिए। देखिए तो ये क्या होगा, एक सौ उनतालीस का आपका ऑप्शन ए सही होगा, यानी यू आकार का, ठीक है। प्रश्न संख्या 140, दोहरी पंक्ति विधि में पशु को बांधा जा सकता है। तो 140 का राइट ऑप्शन 100 होगा, दोनों, यानी मुंह से पूंछ और मुंह से मुंह और पूंछ से पूंछ विधि दोनों, ठीक है। एक सौ इकतालीस नंबर क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, पशुशाला में आवश्यक भाग है, तो 141 का राइट ऑप्शन यहाँ पर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, यानी तीनों, तीनों का मतलब खोर, खड़ा होने का स्थान और पेशाब की नाली तीनों। 142 नंबर क्वेश्चन देखिए, सूखी गाय के बाड़े का ढका भाग होना चाहिए। 142 का राइट ऑप्शन ए हो जाएगा एक बटा तीन। एक सौ तिरालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, गौशाला की सफाई की जानी चाहिए, इसका आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, यानी तीनों। देखिए दैनिक, सामयिक और आकस्मिक तीनों, ठीक है, तीनों विधियां हैं। और सबसे महत्वपूर्ण रोगाणुनाशी है, तो 144 का राइट ऑप्शन नौ होगा, यानी धूप। धूप जो है उससे सबसे ज्यादा रोग जो है समाप्त होते हैं, सबसे प्रभावशाली रोगाणुनाशी है। 145 नंबर क्वेश्चन, डेयरी में सामान्यतः उपयोग किए जाने वाला रासायनिक रोगाणुनाशी कौन सा है? तो 145 का राइट ऑप्शन यहाँ पर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, यानी फिनॉल, ठीक है, इसको फिनाइल भी लिखा होता है। एक सौ छियालीस नंबर क्वेश्चन, गो पशु में खुरैरा करने के उद्देश्य क्या है? तो 146 का आपका राइट ऑप्शन दो हो जाएगा तीनों, यानी त्वचा की सफाई तथा रोगों से बचाव, त्वचा पर से अपशिष्ट पदार्थों को हटाना और रक्त संचालन उद्दीपन, ठीक है, तो तीनों हो जाएगा। एक सौ सैंतालीस नंबर क्वेश्चन, तैले गाय, ठीक है, तलैल गाय जिसको किकर बोलते हैं, पर नियंत्रण के लिए प्रयोग करते हैं, तो एक सौ सैंतालीस का यहाँ पे राइट ऑप्शन आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, यानी कोई नहीं, ठीक है। एक सौ अड़तालीस नंबर क्वेश्चन देखिए, अपना दूध स्वयं पी जाने पीने वाली गाय पर नियंत्रण के लिए प्रयोग करते हैं, तो 148 का राइट ऑप्शन है आपका अ हो जाएगा, यानी नैक क्रेडलेट का, ठीक है।
एक सौ उनचास नंबर क्वेश्चन देखिए, चाटना यानी लीकिंग की आदत छुड़ाने के लिए प्रयोग करते हैं, तो एक सौ उनचास का राइट ऑप्शन अ हो जाएगा खनिज लवण खिलाएंगे, ठीक है, मिनरल साल्ट्स, ठीक है। देखिए 150 नंबर क्वेश्चन, डेयरी फार्म पर मक्खियों की समस्या रहती है कौन से टाइम में, तो 150 का राइट ऑप्शन ब हो जाएगा, यानी मार्च से नवंबर तक, ठीक है। अब 50 क्वेश्चन और बचे हैं जिनको हम अब देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए, पशुशाला की छत निर्मित होनी चाहिए, एक सौ बावन नंबर को, एक सौ बावन है, इसमें क्या हो जाएगा, इसमें आपका हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 152 का ब नंबर यानी एब्स्टेस द्वारा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरपन, गाय की खिलाई पिलाई करनी चाहिए, तो क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरपन का राइट ऑप्शन यहाँ पर आपका द हो जाएगा, यानी गोदोहन के एक घंटा पूर्व। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौवन, पशुओं को बांध कर रखने के स्थान को कहते हैं, तो एक सौ चौवन का राइट ऑप्शन ब हो जाएगा, यानी पशुशाला। एक सौ पचपन नंबर क्वेश्चन, गाय का अयन कितने क्वार्टर्स में बटा होता है, तो 155 का राइट ऑप्शन यहाँ पे आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर द यानी चार, ठीक है। एक सौ छप्पन नंबर क्वेश्चन देखिए, दूध अयन में किस समय बनता है, तो एक सौ छप्पन का राइट ऑप्शन अ हो जाएगा हर समय। एक सौ सत्तावन नंबर क्वेश्चन है, दोहन क्रिया कितनी मिनट में पूरा कर लेनी चाहिए, तो दोहन क्रिया जो है वो सात मिनट में पूरी कर लेनी चाहिए, यानी पाँच से सात मिनट माना जाता है, जिसको आप पाँच मिनट यानी छः मिनट पाँच मिनट सात मिनट रख सकते हैं। एक सौ अट्ठावन नंबर क्वेश्चन देखिए, वो हम बताएंगे थ्योरेटिकल क्लास में क्यों, ठीक है, उसको आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। इसका मतलब यही होता है, इसलिए पाँच से सात मिनट में पूरी करते हैं क्योंकि ये एक हार्मोन सिक्रेज होता है ऑक्सीटोसिन, जिसका प्रभाव पाँच से सात मिनट तक होता है, जो दुग्ध यानी दूध जो है उसको उतारने में सहायक है, तो वो पाँच से सात मिनट तक उसका प्रभाव होता है। इस कारण पाँच से सात मिनट में दुग्ध दोहन की प्रक्रिया जो पूरी कर लेनी चाहिए, इसको आप ध्यान में रखेंगे। एक सौ अट्ठावन नंबर क्वेश्चन है, गोदोहन की सर्वोत्तम विधि कौन सी है, तो देखिए नकलिंग ये सबसे खराब विधि है, इससे पशुओं में थनैला होने का, होने का रोग रहता है। स्ट्रिपिंग विधि, देखिए सबसे अच्छी है फिस्टिंग विधि, यानी मुट्ठी बांधकर, ठीक है, यह आप ध्यान रखेंगे। स्ट्रिपिंग विधि, चुटकी विधि, जिन पशुओं के जो अयन है वो छोटी साइज के हैं तो उनके लिए यूज करते हैं। सबसे अच्छी होगी यहाँ पे फिस्टिंग, सबसे खराब है नकलिंग, ठीक है। एक सौ उनसठ नंबर क्वेश्चन देखिए, दूध का अपेक्षित घनत्व यानी ज्ञात करने में प्रयुक्त होने वाला यंत्र है, तो एक सौ उनसठ का आपका राइट ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा अ नंबर लैक्टोमीटर। इसे दूध की शुद्धता भी यानी बोलते हैं ज्ञात करने के लिए, और इस यानी उसी को यानी हम बोलते हैं कि दूध का अपेक्षित घनत्व, ठीक है। अब देखिए 160 नंबर क्वेश्चन है, दूध का वसा प्रतिशत ज्ञात करने में प्रयुक्त होने वाला यंत्र है। देखिए ये देखिए वसा प्रतिशत ज्ञात करना है तो ब्यूटाइरोमीटर, ठीक है, और जल का प्रतिशत तो लैक्टोमीटर।
तो 160 नंबर का आपका ऑप्शन नंबर जो है बी हो जाएगा। एक सौ इकसठ नंबर क्वेश्चन देखिए, थन से निकलने, निकले किस दूध में वसा प्रतिशत अधिक होता है? तो एक सौ इकसठ का राइट ऑप्शन सौ हो जाएगा अंतिम दूध में, ठीक है। देखिए फिर एक सौ बासठ नंबर क्वेश्चन, गाय में अयन के अगले भाग में कुल दूध की कितनी मात्रा पैदा होती है? तो 162, एक सौ बासठ नंबर क्वेश्चन का यहाँ पर देखिए क्या होगा, ऑप्शन नंबर ब हो जाएगा यहाँ पर 50 प्रतिशत, ठीक है। देखिए फिर क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरसठ, भैंस के अयन के अगले भाग में कुल दूध की कितनी मात्रा पैदा होती है? देखिए गाय में तो 50 प्रतिशत, लेकिन भैंस में क्या, तो एक सौ तिरसठ का राइट ऑप्शन आपका हो जाएगा अ नंबर, यानी 40 प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौसठ, दूध दोहने की सबसे दोषपूर्ण विधि, देखिए जो मैंने बताया था वो यहाँ पर आ गया, वो है अंगूठा विधि, ऑप्शन नंबर ब। तो एक सौ चौसठ का ऑप्शन ब। एक सौ पैंसठ नंबर क्वेश्चन, गाय को दोहन के कितने समय पूर्व खुरैरा करना चाहिए? तो एक सौ पैंसठ इसका राइट ऑप्शन ब हो जाएगा एक घंटा। एक सौ छियासठ नंबर क्वेश्चन देखिए, गोदोहन के लिए प्रयुक्त बर्तनों को जीवाणु रहित करने के लिए किस पदार्थ का यूज करते हैं? तो एक सौ छियासठ का राइट ऑप्शन द हो जाएगा सभी, यानी भाप, क्लोरीन, धूप किसी को भी यूज कर सकते हैं। एक सौ सड़सठ नंबर क्वेश्चन, स्ट्रिप का परीक्षण उपयोगी है, तो 167 इसका आपका कौन सा होगा? इसमें आपका हो जाएगा द नंबर, यानी उपरोक्त सभी, यानी दूध की मिलावट में, थन की बीमारी में और दूध की वसा परीक्षण में, ठीक है। अब एक सौ अड़सठ नंबर क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, अयन में दूध का निर्माण होता है, तो एक सौ अड़सठ का राइट ऑप्शन यहाँ आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर अ, यानी कूपिकाओं में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनहत्तर देखिए, अयन में प्रति मिनट रक्त प्रवाह होता है, तो एक सौ उनहत्तर का राइट ऑप्शन यहाँ पे सौ होगा, यानी एक सौ उनहत्तर में आप रख सकते हैं, ठीक है। एक सौ सत्तर नंबर देखिए, पासुरने की समय, यानी पासुरने के समय उत्पन्न हार्मोन का नाम क्या है? तो 170 का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑक्सीटोसिन। देखिए यही हमने बताया था ऑक्सीटोसिन और एपिनेफ्रिन जो होता है इसके प्रभाव से ऑक्सीटोसिन का प्रभाव खत्म हो जाता है। अब देखिए एक सौ इकहत्तर नंबर क्वेश्चन, थन में दूध आने की क्रिया को कहते हैं, तो देखिए इसको क्या कहते हैं, एक सौ इकहत्तर का राइट ऑप्शन हो जाएगा लेट डाउन, इसको हम बोलते हैं, यानी डाउन, लेट डाउन, नीचे उतरना, ठीक है। होल्डिंग अप क्रिया के लिए उत्तरदायी होता है, तो इसको आपको ध्यान में रखना है। एक सौ बहत्तर का राइट ऑप्शन सौ हो जाएगा एड्रीनेलिन। तो एड्रीनेलिन जो है इससे दूध यानी होल्डिंग अप हो जाता है, जो लेट डाउन होता है दूध ऑक्सीटोसिन से, उसका होल्डिंग अप हो जाता है एपी एड्रीनेलिन से, इसको आप ध्यान में रखेंगे। इसीलिए बोलते हैं कि पाँच से सात मिनट में दूध दोहन की क्रिया जो है वो पूरी कर लेनी चाहिए। अब एक सौ तिहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या है, आयन के किस भाग में दूध बनकर एकत्र होता रहता है? 173, एक सौ तिहत्तर नंबर का राइट ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सौ, यानी ल्यूमेन में, ठीक है, इसको आप ध्यान में रखेंगे। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौहत्तर, स्वच्छ दूध का अर्थ क्या होता है? एक सौ चौहत्तर है स्वच्छ दूध का अर्थ है, तो 174 इसका राइट ऑप्शन ऑप्शन नंबर सौ हो जाएगा दोनों। दोनों मतलब क्या, दूध में जीवाणु ना हो और दूध में दृश्य गंदगी ना हो। एक सौ पचहत्तर नंबर क्वेश्चन, सुरक्षित दूध का अर्थ है, तो एक सौ पचहत्तर नंबर क्वेश्चन का राइट ऑप्शन हो जाएगा रोगाणु रहित दूध। क्वेश्चन नंबर एक सौ छिहत्तर, खीस होता है, तो एक सौ छिहत्तर का राइट ऑप्शन ब होगा ब्याने के दस, ब्याने के बाद दस दिनों तक का स्राव, ठीक है। एक सौ सतहत्तर नंबर क्वेश्चन देखिए, दूध का स्वाद खारा होता है, ठीक है, कौन से समय में? तो एक सौ सतहत्तर का राइट ऑप्शन यहाँ पे आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ब, यानी ब्यात के अंतिम अवस्था में। एक सौ अठहत्तर नंबर क्वेश्चन, दूध में सम्मिलित नहीं किया जाता है, 178 राइट ऑप्शन सौ होगा दोनों, यानी ब्याने के पंद्रह दिन पूर्व और दस दिन बाद दोनों का स्राव। एक सौ उन्यासी नंबर क्वेश्चन क्या यहाँ पर होगा देखते हैं, दूध में कम से कम वसा प्रतिशत होना आवश्यक है, 179 राइट ऑप्शन ब होगा साढ़े तीन प्रतिशत। वन एटी क्वेश्चन, दूध में वसा रहित ठोस की न्यूनतम मात्रा होनी चाहिए, एक सौ अस्सी नंबर क्वेश्चन का राइट ऑप्शन होगा साढ़े आठ प्रतिशत, ठीक है, तो एक सौ अस्सी नंबर क्वेश्चन का राइट ऑप्शन ये हो जाएगा। एक सौ इक्यासी नंबर क्वेश्चन देखिए, दूध में जीवाणु का स्रोत हो सकता है, 181 राइट ऑप्शन द होगा तीनों, यानी ग्वाला बर्तन पशु तीनों। जैसे दूध में जो जीवाणु है बैक्टीरिया से वो ग्वाला जो है जो दोहन कर रहा है उसके द्वारा भी हो सकते हैं, जिस बर्तन में हम दोहन कर रहे हैं वो भी हो सकता है, पशु भी हो सकता है, तो इसका तीनों हो गया, ठीक है। अब एक सौ बयासी नंबर क्वेश्चन, गोदोहन में पहली तीन से चार धार दूध में सम्मिलित नहीं करनी चाहिए, क्यों? तो 182 राइट ऑप्शन हो जाएगा जीवाणु की अधिकता के कारण, ठीक है। जैसे वहां पर बताया गया है, पशु को साइमेज दुग्ध दोहन से कितने समय पूर्व यानी खिलाना चाहिए, तो एक सौ तिरासी का राइट ऑप्शन यहाँ पे आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ब, यानी एक घंटा। एक सौ चौरासी नंबर क्वेश्चन, दूध अभिलेखन की सर्वोत्तम विधि है, 184, इसमें आपका राइट ऑप्शन कौन सा होगा? इसमें आपका अ हो जाएगा, यानी दैनिक, ठीक है, डेली वाला। एक सौ पचासी नंबर क्वेश्चन देखिए, ब्यांत की अवस्था होती है, 185 राइट ऑप्शन हो जाएगा सौ नंबर, यानी ब्याने के चौथे दिन से दूध सूखने या 305 दिन पूरे होने तक। एक सौ छियासी नंबर क्वेश्चन देखिए, रोग ग्रंथियों में पेट का कौन सा भाग अमेजम कहलाता है? तो एक सौ छियासी नंबर क्वेश्चन सौ हो जाएगा तृतीय। देखिए जो पेट होता है रोमिनेंट्स का वो चार भागों में बटा होता है, कौन कौन सा? तो र्यूमेन, रेटिकुलम, ओमेजम, ओबेमेसम। तो तीसरा जो है वो ये आपका ओमेजम होता है। पहला र्यूमेन होता है, दूसरा होता है रेटिकुलम, थर्ड तो आपका यही होगा ओमेजम, और फोर्थ क्या होगा?
एबोमेजम, ठीक है। तो इसका इसमें आपका तृतीय हो जाएगा। एक सौ सत्तासी नंबर क्वेश्चन, रोग ग्रंथियों के पेट में कौन सा भाग एंजाइम द्वारा पाचन यानी उसका होता है। 187 राइट ऑप्शन यहाँ पे आपका कौन सा होगा, आप देखेंगे इसमें आपका होगा ऑप्शन नंबर द यानी चतुर्थ, ठीक है। 188 रोग ग्रंथियों के पेट के दूसरे भाग को कहते हैं, जैसे मैंने आपको अभी बताया है रेटिकुलम उसका दूसरा भाग होता है। 188 का ऑप्शन नंबर यहाँ पर जो है ब सही हो जाएगा। 189 डेयरी पशुओं में आहार नाल की लंबाई क्या होती है, तो आपको इसको ध्यान में रखना है। 189 क्वेश्चन का अ हो जाएगा 180 फुट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 190 रोग ग्रंथि बच्चों में रुमेन का विकास होता है कब, तो 190 नंबर क्वेश्चन का राइट ऑप्शन सही हो जाएगा जन्म के 15 दिन बाद। अब जो 10 क्वेश्चन बचे हैं उनको भी हम देख लेते हैं यहाँ पर। देखिए रोग ग्रंथि, ये तो रोग ग्रंथि पशुओं में भोजन चबाने की क्रिया को कहते हैं। 191 ऑप्शन ए होगा रूमिनेशन, ठीक है। 192 देखिए पशु एक दिन रात में जुगाली करता है, तो 192 राइट ऑप्शन इसमें आपका क्या होगा, इसमें आपका होगा ब नंबर यानी 8 घंटे। 193 देखिए पशु में संयुक्त आमाशय के कितने भाग होते हैं, तो 193 इसका आपका राइट ऑप्शन द हो जाएगा यानी 3 भाग, ठीक है। फिर देखिए, देखिए जो आमाशय की बात की जा रही है तीनों भाग जो है आप उसको भी ध्यान में रखेंगे, ठीक है, कार्डियक, फंडस और पाइलोरिक। अब क्वेश्चन नंबर 194 देखिए पशु का आहार नाल कितने भागों में विभक्त होता है, 194 राइट ऑप्शन तो हो जाएगा 8। 195 देखिए पशु के पाचन तंत्र में सहायक अंगों की संख्या होती है, 195 का राइट ऑप्शन यहाँ पे आपका हो जाएगा सौ नंबर 7, ठीक है, ध्यान में रखेंगे। पांच क्वेश्चन देखते हैं जो बचे हुए हैं। देखिए गाय की लार की प्रतिक्रिया होती है 196 राइट ऑप्शन इसमें आपका कौन सा होगा, इसमें आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ब यानी क्षारीय एसिड जो है एल्कलाइन नेचर का, ठीक है, उसका आप ध्यान में रखेंगे। फिर देखिए गाय में प्रतिदिन लार स्राव यानी होता है, तो एक सौ सत्तानवे नंबर क्वेश्चन राइट ऑप्शन इसमें आपका ब हो जाएगा 100 से 200 मीटर। क्वेश्चन नंबर एक सौ अट्ठानवे शर्करा के उपापचय को नियंत्रित करने वाला हार्मोन है 198, इसमें आपका क्या होगा, राइट ऑप्शन ना होगा यानी इंसुलिन, ठीक है। 199 देखिए पाचन तंत्र में अंग सम्मिलित है, तो 199 राइट ऑप्शन इसमें आपका हो जाएगा द यानी भोजन ग्रहण कराने वाले भी, पाचन तथा अवशोषण कराने वाले भी, उत्सर्जन कराने वाले, तो द हो जाएगा। देखिए लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 200, रुमेन में पाचन होता है किसका, तो क्वेश्चन नंबर 200 इसका राइट ऑप्शन ब होगा यानी क्वेश्चन नंबर दो, देखिए ब नहीं होगा, क्वेश्चन नंबर 200 का, ठीक है, ब ही होगा यानी किण्वन द्वारा, ठीक है, यानी फर्मेंटेशन द्वारा।
तो ये आपके सौ क्वेश्चन फिर कंप्लीट होते हैं। इस पे जो इंस्ट्रक्शंस है आप इनको फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। और इसका पीडीएफ चाहिए तो आप देखें हमारे व्हाट्सएप टेलीग्राम ग्रुप चैनल को ज्वाइन करेंगे, डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर ही लिंक है। और इससे पहले हमने सौ क्वेश्चन की वीडियो बनाई है, उसको भी आप देख लेंगे, इसको देखेंगे, फिर सौ और आएगी, पचास और आएगी, चौंतीस क्वेश्चन वन लाइनर है उसको भी देखेंगे। इकोनॉमिक्स के Agricultural Economics क्लास ट्वेल्थ के दो सौ बयासी क्वेश्चन दे दिए गए हैं, प्लस छः वर्षों के यूपी बोर्ड ट्वेल्थ agriculture के पेपर्स दे दिए गए हैं हमारे चैनल पर विद सोल्यूशन। तो जिससे आपका जो पेपर है ट्वेल्थ agriculture का, उसको आप आसानी से कम से कम अगर आप उन छः वर्षों के वो पेपर लगा लेते हैं जो हमने दिए हैं सॉल्व करके, और आप दो सौ बयासी उन क्वेश्चंस को कर लेते हैं, तो कम से कम आप 40 नंबर जरूर स्कोर करेंगे। क्योंकि काफ़ी बार हमने देखा है, आप देखेंगे पेपर में कि बार बार कुछ क्वेश्चन जो है वो रिपीट होते जा रहे हैं, पूंजी वगैरह और धन परिभाषा जो है वो रिपीट होती है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.